लो आ गई एक बार फिर से mirchkinewrecipe। तो दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल Neelam food Masti में। कैसे हैं आप? I hope आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों आज हम बनाएंगे mirch की तीखी और चटपटी रेसिपी। ये रेसिपी बहुत ही स्वादिष्ट बनने वाली है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक share comment ज़रूर करिएगा। और फ्रेंड्स ये रेसिपी बहुत ही नए तरीके से आज हम बनाने वाले हैं। तो चलिए देर ना करते हुए शुरू करते हैं रेसिपी बनाना। लेकिन रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर लें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे कि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी बनाना। तो हमने 250 ग्राम हरी मिर्च ले ली थी और इसको अच्छे से वॉश करके कपड़े से इसे पोंछ लिया था, जिससे कि एक्स्ट्रा पानी सारा सूख जाए। और इसे हम काट लेंगे। आप कैंची ले लीजिएगा और थोड़ा तिरछा कैंची लगाइएगा, चाहे आप गोल भी काट सकते हैं, लेकिन हमने थोड़ा तिरछा काटे हैं, इसे देखने में ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो देखिए इसी तरह से आप भी सारे mirch काट लीजिएगा। तो देखिए ऐसे हमने mirch काटे और सारे हम काट लेंगे। तो देखिए सारी mirch हमने काट कर रख ली है। अब चलते हैं गैस की ओर। हमने कढ़ाई में दो चम्मच सरसों का तेल डाला है और जो mirch हमने काट के रखी थी इसको डाल देंगे। और गैस की फ्लेम हमें मीडियम ही रखनी है और कंटिन्यू चलाते हुए इसे फ्राई करेंगे। फ्राई करना इसलिए ज़रूरी है, अगर mirch में एक्स्ट्रा पानी वगैरह होगा वो भी सूख जाएगा और mirch की, की रेसिपी हमारी बहुत ही अच्छी बनेगी। इसलिए हमें mirch फ्राई करना बहुत ही ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, क्योंकि ये रेसिपी बहुत ही मज़ेदार बनने वाली है। और आप इसको ट्राई तो ज़रूर करिएगा, क्योंकि ये बहुत ही स्वादिष्ट बनने वाली है। आप इसे तीन से चार महीने स्टोर करके भी खा सकते हैं। तो देखिए mirch भी हमारे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो अब हमें करना क्या है, एक प्लेट लेनी है और सारी mirch हमें इसी प्लेट में निकाल लेनी है और निकाल के इसे हमें ठंडा होने के लिए रख देना है। तो देखिए सारी mirch हमने एक प्लेट में निकाल ली है और अब हम मसाले तैयार कर लेंगे। तो सेम कढ़ाई हम रख लेंगे, उसमें डालेंगे दो चम्मच हमने काली वाली सरसों ली है। अगर आपके पास काली वाली ना हो तो आप पीली वाली सरसों भी ले सकते हैं। और दो चम्मच हम धनिया लेंगे, साबुत धनिया लेनी है। और एक चम्मच हमें अजवाइन लेनी है और एक चम्मच हम लेंगे जीरा।
और डेढ़ चम्मच है सौंफ और एक चम्मच हमें मेथी दाना लेना है और इसको हम भून लेंगे। तो चलते हैं गैस की ओर। कढ़ाई को गैस पर रख लिया है और गैस की फ्लेम लो ही रखनी है और इसे धीरे-धीरे हमें इसे भून लेना है और जलाना बिल्कुल भी नहीं है। हल्का जब खुशबू आने लगेगी मसालों में तब हम समझ जाएंगे कि हमारे मसाले अच्छी तरीके से भुन चुके हैं। तो जलाना बिल्कुल भी नहीं है। तो देखिए मसाले भी हमारी अच्छी तरीके भुन चुके हैं। चलते हैं इसको एक प्लेट में कर लेते हैं। तो देखिए मसाला भी हमारा ठंडा हो चुका है और इसको हमें एक मिक्सी जार में डाल देंगे क्योंकि इसको हमें पीस लेना है। तो हमने मिक्सी जार में डाल दिया है और उसको ढक्कन लगा के इसे दरदरा पीस लेंगे। तो देखिए मसाला भी हमने पीस लिया है और दरदरा ही पीसिएगा। तो देखिए मसाला पीस के हमने रख लिया है। अब हमने आम की जो सूखी कली होती है उनको पहले से हमने भिगो के रख दिया है और इसको भी हमें मिक्सी जार में पीस लेना है। अगर आपके पास सूखी कली ना हो तो आप जो ड्राई पाउडर आता है मैंगो का, तो वो भी आप ले सकते हैं, आमचूर पाउडर जिसको बोलते हैं। तो देखिए खटाई भी हमारी पिस चुकी है। अब हम चलेंगे गैस की ओर। तो देखिए हमने दो बड़ा चम्मच सरसों का तेल डाला है। जब तेल गर्म हो जाए उसमें एक चम्मच हमें हल्दी डाल देनी है। हल्दी जब अच्छे से भुन जाए हमारी तो इसको अच्छी तरीके से भून लीजिएगा। तो देखिए हल्दी भी हमारी भुन चुकी है। अब हम इसमें डाल देंगे जो हम खटाई पीस के रखे थे वो भी डाल देंगे। खटाई हमको पहले इसलिए डालना है क्योंकि खटाई में एक्स्ट्रा पानी है और इस पानी को हमें बिल्कुल जलाना है। तो खटाई को अच्छी तरीके से फ्राई करिएगा और जब तेल सेपरेट हो जाए तभी आप समझ जाएंगे कि हमारी खटाई बहुत अच्छे से भुन चुकी है और तेल खटाई ने तेल को छोड़ दिया है। तो देखिए कितनी अच्छी तरीके से हमारी खटाई भुन रही है। तो फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक भी लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए वीडियो को और फुल वॉच करिएगा और स्किप बिल्कुल भी मत करिएगा। तो देखिए खटाई भी हमारे अच्छे से भुन चुकी है और जो हम मिर्च रखे थे फ्राई करके वो भी इसमें डाल देंगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स ये mirch की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में और इसे आप तीन से चार महीने स्टोर करके भी रख सकते हैं, बिल्कुल भी नहीं ख़राब होगी।
आप इसे दाल के साथ, रोटी के साथ, जिसके साथ भी खाएं, सबके साथ बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो देखिए मिर्च भी हमारे अच्छे से मिक्स हो चुके हैं खटाई में। अब हमको करना क्या है, जो हम मसाला पीस के रखे थे वो भी इसमें डाल देंगे और डालकर इसे अच्छी तरीके से चलाएंगे। तो देखिए कितनी बढ़िया कलर आ गया है और अच्छी तरीके से हमारे मसाले भी मिक्स हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे नमक। तो लास्ट में आप नमक डालिएगा, एक चम्मच भरकर हम नमक डाल देंगे। आपको ज़्यादा नमक पसंद है तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही नमक डालिएगा। तो देखिए नमक डालकर हमने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है और लो गैस पर हमें तीन चार मिनट ढककर इसे पका लेना है। तो देखिए तीन चार मिनट हो चुके हैं, मिर्च हमारी बनकर तैयार है, एकदम स्वादिष्ट, लाजवाब, मज़ेदार। आप इसको खाइए और इंजॉय करिए। तो चलिए इसको हमें प्लेट में एक सर्व कर लेना है। तो देखिए कितना अच्छा कलर आया है। तो चलिए प्लेट में सर्व करते हैं। ये देखिए कितनी स्वादिष्ट बनी है हमारी रेसिपी। अगर आप इसको स्टोर करना चाहते हैं तो आपको करना क्या है फ्रेंड्स, आपके पास अगर नींबू हो तो नींबू का रस इसमें तीन चार नींबू का रस ले लीजिए और इसमें मिक्स करके एक जार में रख लीजिए। तो आपके ये मिर्च तीन से चार महीने आराम से चल जाएंगे। और अगर आपके पास नींबू नहीं है तो वाइट विनेगर भी आप ले सकते हैं और इसमें डालकर इसे स्टोर कर सकते हैं। तो इसमें अगर आप वाइट विनेगर भी डाल देंगे तब भी आपके तीन से चार महीने चल जाएंगे। तो फ्रेंड्स कैसे लगी आपको हमारी रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और कमेंट में अपने शहर का नाम ज़रूर लिखिएगा। तो फ्रेंड्स ट्राई ज़रूर करिए और इसको बनाइए ज़रूर और स्टोर करके भी आप रखना चाहें तो रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों नमस्ते।